हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? दोस्तों उम्मीद है आप सब बहुत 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 अच्छे से होंगे। आइए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम देखते हैं। Action research, क्रियात्मक अनुसंधान से संबंधित जितने भी आपके प्रश्न पिछले पाँच सालों में पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों का सारांश और उन सभी प्रश्नों के उत्तर आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो मैं तो बड़ा एक्साइटेड हूँ, आप एक्साइटेड हैं कि नहीं? तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले देखते हैं Action research यानी कि क्रियात्मक अनुसंधान क्या होता है। और दोस्तों हर बार की भांति मेरी वीडियो की खासियत ये रहेगी कि बिल्कुल आपके बोलचाल की भाषा में यहाँ पे लिखा गया है, किताबी लैंग्वेज में नहीं। तो देखिए, क्रियात्मक अनुसंधान का मतलब कि विद्यालय से संबंधित व्यक्तियों द्वारा, विद्यालय से संबंधित व्यक्ति कौन होता है? शिक्षक होता है, कर्मचारी होते हैं, प्रिंसिपल्स होते हैं, जो भी होते हैं, ठीक है। तो विद्यालय से संबंधित व्यक्तियों द्वारा अपनी और विद्यालय की समस्याओं का वैज्ञानिक अध्ययन करके अपनी क्रियाओं और विद्यालयों की गतिविधियों में सुधार लाना क्रियात्मक अनुसंधान कहलाता है। समझ में आ गई बात? अपने व्यक्ति खुद, शिक्षक अपने और विद्यालय में अगर कोई समस्या है तो उसको वैज्ञानिक तौर पे अध्ययन करे, उस समस्या का समाधान करे और विद्यालय की गतिविधियों में सुधार लाए, इसी को क्या कहते हैं दोस्तों? क्रियात्मक अनुसंधान। समझ में आ गई? बिल्कुल समझ में आनी है क्योंकि आसान भाषा में लिखा गया है। अब इसी चीज़ को देखिए, मैकग्रेट सॉरी मैकग्रेथे ने क्या कहा था? इन्होंने कहा था कि क्रियात्मक अनुसंधान व्यवस्थित खोज की क्रिया है जिसका उद्देश्य व्यक्ति समूह की क्रियाओं में रचनात्मक सुधार तथा विकास लाना है। स्टीफन एम कोरे, उन्होंने कहा था कि शिक्षा में क्रियात्मक अनुसंधान कार्यकर्ताओं द्वारा, कार्यकर्ता मतलब कार्य करने वाले, कार्यकर्ताओं द्वारा किया जाने वाला अनुसंधान है ताकि वो अपने कार्यों में सुधार कर सकें। बिल्कुल सही बात है। मुनरो जी ने कहा था कि अनुसंधान समस्याओं को सुलझाने की वह विधि है जिसमें सुझावों की पुष्टि तथ्यों द्वारा की जाती है। समझ में आ गया दोस्तों? क्रियात्मक अनुसंधान के एक शब्दों में समझ जाइए कि विद्यालय से संबंधित या विद्यालय में काम करने वाले व्यक्ति से संबंधित समस्याओं का वैज्ञानिक अध्ययन और वैज्ञानिक हल और वैज्ञानिक समाधान क्रियात्मक अनुसंधान होता है। चलिए बहुत अच्छा। अब आइए, क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देश्य क्या होगा? जब आप विद्यालय और व्यक्ति से संबंधित समस्याओं को हल करेंगे तो क्यों हल करेंगे? क्योंकि विद्यालय की कार्य प्रणाली में सुधार हो सके, छात्रों तथा शिक्षकों में प्रजातंत्र के वास्तविक गुणों का विकास करना और विद्यालय के कार्यकर्ताओं, शिक्षक, प्रधानाचार्य, प्रबंधक, निरीक्षक में वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास करना, क्योंकि वैज्ञानिक अध्ययन करेंगे तो वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास तो होना ही है। विद्यालय के कार्यकर्ताओं में कार्य कौशल का विकास करना, शिक्षक, प्रशासकों तथा प्रबंधकों को विद्यालय की कार्यप्रणाली में सुधार तथा परिवर्तन करने के लिए सुझाव देना, विद्यालय की परंपरागत रूढ़िवादिता तथा यांत्रिक वातावरण को समाप्त करना, मतलब कि जो पहले से चली आ रही सो कॉल्ड टीचिंग मेथड्स है ना, रूढ़िवादिता, उसको ख़त्म करना, विद्यालय की कार्य प्रणाली को प्रभावशाली बनाना और छात्रों के निष्पत्ति स्तर को उठाना, मतलब निष्पत्ति का मतलब होता है परफॉर्मेंस, आउटपुट, तो उनके परफॉर्मेंस को और बेहतर करना। चलिए बहुत अच्छा, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पे पॉइंट देखिए, जिसको कई बार प्रश्न पूछे गए दोस्तों, इसको बिल्कुल आपको छोड़ना नहीं, पढ़ के जाना है। और ये बस यूँ समझ लीजिए कि मैं आपके क्वेश्चन पेपर से ये बता रहा हूँ। वो दोस्तों है कि क्रियात्मक अनुसंधान के चरण सोपान स्टेज, क्रियात्मक अनुसंधान के स्टेज, चरण और सोपान बताने। दोस्तों एंडरसन ने क्रियात्मक अनुसंधान के निम्न सात चरण बताए हैं। कौन कौन से बताएं? पहला, समस्या का ज्ञान, कार्य के लिए प्रस्ताव पर विचार विमर्श करना, योजनाओं का उपकल्पना करना, तथ्यों का संग्रह करने की विधि का निर्माण करना और योजनाओं का कार्यान्वयन हुआ परिणाम का संकलन, कार्यान्वयन करना, यहाँ पे गलती से लिख दिया, योजनाओं का कार्यान्वयन करना, तथ्यों पर आधारित निष्कर्ष निकालना और दूसरे व्यक्तियों को परिणाम की सूचना देना। मतलब जो भी अनुसंधान करता है वो विद्यालय से जुड़े लोगों को क्या करेंगे, वो परिणाम की सूचना देंगे कि हाँ हमने ये किया। तो आपने क्या किया, सबसे पहले समस्या का ज्ञान। हमें मान लीजिए स्कूल में कोई समस्या है कि बच्चे स्कूल से भाग जाते हैं या बच्चे आपस में लड़ाई करते हैं, ये एक समस्या है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि समस्या का ज्ञान करेंगे। क्रियात्मक अनुसंधान में पहला सोपान है कि विद्यालय में उपस्थित होने वाली समस्या को भलीभांति समझना। यह भी संभव है, यह तभी संभव है जब विद्यालय के शिक्षक, प्रधानाचार्य, प्रधानाचार्य, प्रधानाध्यापक आदि उसके संबंध में अपने विचार व्यक्त करें। ऐसा करके ही वास्तविक समस्याओं को समझकर अपने कार्य में सुधार लाना, सुधार करना चाहिए। तो सबसे पहला आपका सोपान क्या हो गया, समस्या का ज्ञान हो, आपको समझ में आए कि प्रॉब्लम क्या है। दूसरा, कार्य के लिए प्रस्तावों का विचार विमर्श, आप थोड़ा विचार विमर्श करें कि इसको कैसे हम हल करेंगे, ठीक है। तीसरा क्या है दोस्तों, योजना का चयन व उपकल्पना का निर्माण। आपको थोड़ा सा योजना का चयन करना है कि हम कैसे इसको हल कर सकते हैं और कुछ उप, उपकल्पना करेंगे, आप कुछ सोच विचार करेंगे और फिर उस सोच विचार को आप क्या करेंगे, यहाँ देखिए, और उपकल्पना के तीन बातों को सविस्तार वर्णन किया जाता है, जैसे समस्या समाधान करने के लिए अपनाई जाने वाली योजना, योजना का परीक्षण और योजना द्वारा प्राप्त किए जाने वाला उद्देश्य। कि हम जब उपकल्पना करेंगे तो हम उसको कैसे लागू करेंगे, उस उपकल्पना का मूल्यांकन कैसे करेंगे, परीक्षण कैसे करेंगे और उसका क्या उद्देश्य निकलेगा, ठीक है। तो हम उपकल्पना कर लेते हैं तीसरे में। चौथा है दोस्तों कि संग्रहण करने तथा विधियों का निर्माण, हम अपने मेथड्स अप्लाई करेंगे। योजना का कार्य, अब उसको हम प्रैक्टिकल तौर पे हम उसको करेंगे। और छठा दोस्तों, तथ्यों पर आधारित निष्कर्ष, हम निष्कर्ष निकालेंगे कि हमारा निष्कर्ष क्या निकला। और सातवां, हम दूसरे व्यक्तियों को परिणाम बताएंगे, विद्यालय से जुड़े अन्य लोगों से परिणाम बताएंगे। अब आइए, एक दोस्तों बहुत अच्छा प्रश्न है जो कि कई बार पूछा गया है आपसे, ठीक है। ये देखिए, इसमें कहा यह जा रहा है कि विद्यालय के किसी एक समस्या का चयन कर क्रियात्मक अनुसंधान योजना तैयार करना है, ठीक है। मतलब आपके स्कूल में कोई एक प्रॉब्लम आप सिलेक्ट करिए, उसके योजना तैयार करिए। तो कैसे आप एग्जाम्स में लिखेंगे, कैसे आप फाइव में, बिल्कुल वैसे ही मैंने तैयार किया है। तो आइए शुरू करते हैं और देखते हैं कि विद्यालय की किसी एक समस्या का चयन कर उस पर क्रियात्मक अनुसंधान रिपोर्ट कैसे तैयार करना है। चलिए शुरू करें। बहुत अच्छा। अब आइए, सबसे पहले आपने ये इस प्रकार जैसे मैं लिखा है वैसे लिखिएगा, यहाँ पे उत्तर शुरू कर दीजिए। चलिए, तो आप ऊपर लिख देंगे समस्या की समस्या क्या है। आपको समस्या का ज्ञान हो गया कि छात्रों का विद्यालय से भाग जाना ये हमारे लिए समस्या है। चलिए बहुत सही। कौन से विद्यालय में कर रहे हैं, विद्यालय का नाम लिख लीजिए। तो मैंने यहाँ पे अपना यूट्यूब का नाम लिख दिया, लेकिन आप यहाँ पे या तो कोई विद्यालय का नाम लिख दीजिएगा या डैश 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 लिख दीजिएगा। चलिए बहुत सही। विद्यालय में छात्रों की संख्या, तो मैंने अपने चैनल पे मेरे पास दस हज़ार बच्चे अभी अभी नहीं है, थोड़ी देर में हो जाएंगे या हो सकता है आप जब देख रहे हो जाएंगे। तो आप विद्यालय की संख्या लिख दीजिएगा तीन सौ बीस, एक सौ पंद्रह, जो भी आपको समझ में आए। वो विद्यालय की कक्षाएँ कहाँ से कहाँ तक, एक से आठ तक। और शोधकर्ता अनुसंधानकर्ता में कौन कौन से लोग शामिल हैं, तो मान लीजिए श्री कोई नाम लिख लीजिए, कुमारी, श्रीमती, श्री डॉट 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 कर दीजिए। ये चार लोग मिलके इस पर क्या कर रहे हैं, अनुसंधान का रिपोर्ट तैयार कर रहे हैं। अनुसंधान की अवधि कितनी है भैया, दो महीना है, एक अक्टूबर से तीस नवंबर, ठीक है। तो ये टोटल दो दो महीने का आपका समय दिया गया। चलिए बहुत से, अब हम इसको शुरू करते हैं। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक ऐसे कॉलम बनाएंगे और हमने लिखा समस्या की पृष्ठभूमि की समस्या क्या है। तो विगत वर्षों में कुछ छात्रों में विद्यालय से भाग जाने की प्रवृत्ति आरंभ हो गई है। छुट्टी लेकर के या बिना छुट्टी लिए वो विद्यालय से क्या होते चले जाते हैं। समस्या पर आपने विचार विमर्श किया। अनुसंधान समूह के सदस्य ने छात्रों के भाग जाने की समस्या पर चिंतन चिंतन है, चिंतित है, अतः वे सभी एकत्र होकर इस संबंध में विचार विमर्श करते करते रहते हैं। अब समस्या के निर्धारण क्या होगा, तो समस्या के निर्धारण दोस्तों सितंबर माह में समूह के सदस्यों को इस बात का पूर्ण पूर्ण हो जाता है कि पूर्ण निश्चय, दोस्तों यहाँ पे थोड़ा गलती हो गया, पूर्ण निश्चय, ठीक है, यहाँ पे आप समझ जाइएगा। तो सितंबर माह में, यहाँ पर ये सितंबर माह में समूहों के सदस्यों को इस बात का पूर्ण निश्चय हो जाता है कि कुछ छात्र भागने की प्रवृत्ति के हैं, अतः वे विद्यालय की समस्या का निर्धारण करने की योजना बनाते हैं, ठीक है। अब उसके बाद समस्या के कारण का पता लगाया गया कि बच्चे क्यों भाग रहे हैं। तो बच्चों के अंदर फिल्म देखने की इच्छा है, इधर उधर घूमने की आदत है, खेलने की इच्छा है और बच्चों का कक्षा में मन नहीं लगता, तो कक्षा का छात्रों का कक्षा में रुचि की कमी है, ठीक है। आपने दूसरी तरफ अब आपने समाधान प्रस्ताव रखा। अनुसंधानकर्ता को यकीन है कि यदि विद्यालय की समस्याओं के कारण की व्यवस्था की जाए तो विद्यार्थी विद्यालय से नहीं भागेंगे। मतलब अगर आप इन समस्याओं को हल कर देंगे तो विद्यार्थी नहीं भागेंगे। समस्या समाधान की योजना बनाई गई कि विद्यालय में क्या किया जाए, खेल की व्यवस्था कर दी जाए, कहीं टूर पे लेके चला जाए या फिर प्रदर्शनी कराया जाए, जो कहते हैं ना डिस्प्ले करा के प्रोजेक्ट कराते हैं वो कराया जाए, प्रोजेक्ट कार्य कराया जाए, कभी पिक्चर दिखा दिया जाए, अंताक्षरी खेला जाए या नाटक किया जाए या कवि सम्मेलन किया जाए। तो अगर हम ये योजना करेंगे तो शायद बच्चे नहीं भागेंगे, ठीक है। अब चलिए इसी चीज़ को आपने योजना को क्या कर दिया, लागू कर दिया, योजना का कार्यान्वयन शुरू कर दिया, लागू कर दिया। तो यहाँ पे क्रम संख्या एक दो तीन लिख दीजिए। अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में आपने क्या किया कि कुछ कक्षाओं में कभी अंताक्षरी करा दिया, कुछ कवि सम्मेलन, कुछ नाटक करा दिया।
फिर उसके बाद द्वितीय सप्ताह में खेल आयोजन, चित्रकला प्रतियोगिता। तीसरे सप्ताह में आप बच्चों को कहीं घुमाने लेके चले गए, अंताक्षरी खेल लिए। और चौथे सप्ताह में आपने बच्चों को फिल्म दिखा दिया, कौन सा, तारे ज़मीं पर। आप कुछ भी दिखा सकते हैं, अच्छी फिल्म जो आपके पढ़ाई से रिलेटेड हो, तो आप इस तरह से लिख देंगे। अब बस अगर आपने ये कर लिया तो आपने योजना तैयार कर लिया। अंत में आपने योजना का परिणाम दे दिया कि उपयुक्त योजना के पश्चात विद्यार्थियों के कक्षा छोड़कर चले जाने की समस्या का निम्न परिणाम हुआ, परिणाम नहीं परिणाम हुआ, छात्रों के भागने में कमी आई, योजना को लागू करने से छात्रों के अंदर विद्यालय आने की रुचि बढ़ी, विद्यालय का वातावरण आनंदमय हुआ और विद्यार्थी के अंदर एकता की भावना उत्पन्न हुई। तो दोस्तों इस प्रकार से आपने एक रिपोर्ट तैयार कर लिया, ठीक है दोस्तों, समझ में आ गई। अब बस दोस्तों इतना समझ में आ गया तो मैं उम्मीद करता हूं कि अब कोई भी आपका प्रश्न जो है इससे बाहर का नहीं आएगा, और आएगा भी तो आप बिल्कुल अपने शब्दों में इसको लिख सकते हैं, ठीक है। कोई भी प्रश्न आपसे पूछा जाता है तो आप इसको आसानी से लिख सकते हैं। ये रहा टोटल आपके क्रियात्मक अनुसंधान के बारे में। इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों आपको क्रियात्मक अनुसंधान का अर्थ जानना है, इसकी परिभाषा जाननी है, इसके उद्देश्य तो आप स्वयं लिख लेंगे। समस्या के समाधान करने का क्या उद्देश्य हो सकता है, सुधार करना, उसके पढ़ाई का स्तर बढ़ाना। अनुसंधान का क्षेत्र, अनुसंधान का क्षेत्र हमने नहीं देखा था, अनुसंधान का क्षेत्र देख लीजिए। कक्षा शिक्षण में व्यक्तियों का सुधार लाना, शिक्षण में प्रयुक्त होने सहायक सामग्री जिसका उपयोग निर्धारण के लिए इसका प्रयोग करना, मतलब बातें वहीं कही जा रही। कौन कौन से क्षेत्र में इसका हमने क्रियात्मक अनुसंधान हम इस्तेमाल करते हैं। चलिए क्रियात्मक अनुसंधान के सोपान दोस्तों, स्टेज, समस्या का ज्ञान, कार्य के लिए प्रस्ताव, और इस पर थोड़ा सा आप एक्सप्लेन कर देंगे ना तो एग्जामिनर कहेगा वाह क्या बच्चा लिख के आया। तो दोस्तों इस प्रकार से क्रियात्मक अनुसंधान से संबंधित जो भी प्रश्न है वो खत्म होते हैं। अब मान लीजिए एक प्रश्न आपसे पूछता है कि क्रियात्मक अनुसंधान में, Action research में प्रयोगात्मक विधि से क्या मतलब है, तो लिखिए पहले क्रियात्मक अनुसंधान होता क्या है। प्रयोगात्मक विधि मतलब जो प्रयोग अभी आपने हमने रूपरेखा जो तैयार किया था उसको प्रयोग कहते हैं।
मतलब जो प्रयोग अभी आप।
तो प्रयोग मतलब क्रियात्मक अनुसंधान का बच्चों के जीवन पर प्रयोग करना। तो आप इस प्रकार से स्वयं बना के लिख सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या नहीं, अच्छे से पढ़िए। अगर कोई समस्या रह जाती है, कोई प्रश्न छूटता है तो आप कमेंट में पूछिए, उस पर विचार किया जाएगा, उस पर वीडियो बनाई जाएगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, बड़ी मेहनत से आपके लिए बनाया गया। कमेंट में अपनी राय देंगे तो मुझे बहुत खुशी होगी। आप कमेंट में बताएंगे कि वीडियो आपको कैसी लगी तो अच्छा लगेगा मुझे भी। वीडियो को लाइक कर दीजिए दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिए ताकि कुछ और बच्चे मेरे साथ जुड़े और, और हम मेहनत से पढ़ाई करें। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। खूब पढ़िए, ध्यान से पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, समझ के पढ़िए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।